Hello friends, welcome to Nils Kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं tutti frutti ब्रेड केक और साथ में बनाएँगे ये यम्मी से स्वीट बन। ये बहुत ही आसानी से आप घर पे बना सकते हैं और ये बना है हमारा घर के बने यीस्ट से। ये ब्रिटानिया का केक जो आप मार्केट से लेके आते हैं, ये बिल्कुल टेस्ट में और टेक्सचर में उसी के जैसा बनेगा। ये स्वीट बन है जो मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ। यहाँ पे आप इतना सॉफ्ट टेक्सचर इसका देख सकते हैं। घर पर आसानी से यीस्ट बनाने की रेसिपी मैंने अपनी चैनल पे अपलोड की हुई है, तो आप उसे वहाँ से चेक करके बना सकते हैं। यीस्ट आजकल मार्केट में आसानी से अवेलेबल नहीं है, तो वो रेसिपी आपके लिए जरूर यूजफुल होगी। और इस रेसिपी को आप अपने अलग-अलग बंस, पाव और ब्रेड में यूज कर सकते हैं। ये मेरा घर का बना यीस्ट है जिसे बनने में तीन दिन लगते हैं। तो चलिए हम यीस्ट का इस्तेमाल करते हुए ये रेसिपी ट्राई कर लेते हैं। यहाँ पे हम लेंगे 1 कप मैदा, साथ में लेंगे हम यहाँ पे 2 टेबलस्पून milk powder, चुटकी भर नमक लेना है, 2 टेबलस्पून powder sugar लेंगे, 2 tbsp malai लेंगे, 1 tbsp oil लेंगे। यहाँ पे आप कोई भी कुकिंग oil ले, पर फ्लेवरलेस ले। butter है यहाँ पे। साथ में हम यहाँ पे लेंगे til थोड़े से, गुनगुना दूध लेना है, बहुत सारी tutti frutti लेंगे क्योंकि ये tutti frutti cake बना रहे हैं हम। साथ में लेंगे dececated coconut. Coconut अगर आपके पास हो तो ठीक है, ना हो तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आटा लगा लेते हैं। यहाँ पे हम यूज करेंगे हमारी homemade यीस्ट का, जिसे मैंने पहले से बना लिया है। जैसे मैंने कहा कि इसे बनने में तीन दिन लगते हैं। अगर आपके पास मार्केट का यीस्ट हो तो वो यूज कर सकते हैं, पर अगर यीस्ट नहीं है तो आप इसे बहुत आसानी से घर पे बना सकते हैं, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से फॉलो करके इसे जरूर ट्राई करें। अब हम इसे मिक्स करके एक और रख लेंगे। यहाँ पे मैं आटे को छान रही हूँ, तो यहाँ पे हमने लिया है 1 कप मैदा, साथ में डालेंगे 2 tbsp milk powder. अगर आपके पास milk powder ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। powder sugar डाल देंगे 2 tbsp. अगर आप ज्यादा मीठा खाते हैं तो ज्यादा भी डाल सकते हैं, पर हम यहाँ पे बहुत सारी tutti frutti भी डाल रहे हैं। चुटकी भर डालेंगे नमक, नमक ज्यादा ना डालें। इसे अच्छे से हमें छान लेना है। छान लेने के बाद हम इसमें बाकी के Ingredients डाल देते हैं। यहाँ पे हम डालेंगे dececated coconut.
यहाँ पे अगर आपके पास बटर है तो बटर यूज़ करें, पर बटर ना हो तो आप यहाँ पे घर की fresh malai यूज़ कर सकते हैं, जो मैंने दो टेबलस्पून डाली है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं वन टेबलस्पून oil भी मैंने ऑलरेडी डाल दिया है इसके अंदर, जिसकी वीडियो स्किप हो चुकी है, तो आप इसमें ज़रूर डाल दें। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे और बाद में यहाँ पे डाल रहे हैं यीस्ट। यीस्ट को हमें नाप कर डालना है। यहाँ पे हम वन फोर्थ कप यीस्ट डालेंगे। यहाँ पे एक कप मैदा लिया है मैंने और उसमें मैं डाल रही हूँ one fourth cup yeast. Yeast को आप अच्छे से मिक्स कर लें। फ्रेंड्स, आपके पास जो भी Ingredients आसानी से घर पे हो उसी को यूज करते हुए आपको ये बनानी है, तो ये रेसिपी बहुत इजी है। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं गुनगुना दूध, जो कि वन फोर्थ कप लेंगे और एक साथ दूध को नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके हम दूध डालेंगे और थोड़ा थोड़ा ही आटा लगाएँगे। आटे को आपको अच्छे से लगाना है, आटा एकदम सॉफ्ट होना चाहिए, तभी आपके ब्रेड और बंस अच्छे बनेंगे। बाकी का दूध भी यहाँ पे मैंने डाल दिया है और यहाँ पे मैं आटे को गूंथ रही हूँ। आटे को गूंथने में कम से कम 20 मिनट आपको देने हैं, तो ही आटा आपका परफेक्ट बनेगा और उसमें अच्छे से खमीर उठेगा। यहाँ पे हमें आटे को अच्छे से गूंथना है, तो इसके लिए यहाँ पे मैंने ये लिया है सिलिकॉन शीट, जिसपे बटर लगा दिया है और यहाँ पे मैं इस तरीके से आटे को गूंथ रही हूँ। अगर आपके पास ये सिलिकॉन शीट ना हो तो आप कोई भी थाली या प्लेट ले सकते हैं या प्लेटफॉर्म की सरफेस के ऊपर भी आप आटे को अच्छे से गूंथ सकते हैं। आटे को सॉफ्ट करना है तो ये हम यहाँ पे डाल रहे हैं थोड़ा थोड़ा करके दूध। वन फोर्थ कप दूध हमने डाल दिया है, पर यहाँ पे हम एक्स्ट्रा एक से डेढ़ टेबल स्पून जितना दूध डाल रहे हैं और यहाँ पे हमें आटा लगाना है इस तरीके से। आटा आपका एकदम ही सॉफ्ट होना चाहिए। ये देखिए, ये तैयार हो गया है। तो अब हम इसे रख देंगे बटर लगे हुए बाउल में। तो यहाँ पे आटे को मैंने टक कर लिया है अच्छे से और एक गोला बना लिया है और ये जाएगा बटर लगे हुए बाउल में। तो इसे हम रख देंगे प्रूफिंग के लिए। ये देखिए, अब हम इसके ऊपर लगा लेंगे एक प्लेट या फिर इस तरीके का क्लिंग फिल्म। अगर आपके पास ये क्लिंग फिल्म नहीं है तो आप इसके ऊपर प्लेट रख के भी इसे गर्म जगह पे रख सकते हैं। हमें इसे गर्म जगह पे रखना है ताकि इसमें अच्छे से खमीर उठे। अब हम यहाँ पे बना रहे हैं milk wash, जिसमें दूध और हनी लेंगे। हनी इसलिए ले रहे हैं ताकि ब्रेड और पाव का जो ऊपरी लेयर बनेगा वो एकदम ही ब्राउन बनेगा। हम यहाँ पे स्वीट बन और ब्रेड बना रहे हैं तो उसके लिए ये परफेक्ट ग्लेज है, milk wash है, तो आप इसे जरूर बना लें। यहाँ पे हम आटे को भी देख लेते हैं। चार घंटे के बाद ये आटे को आप देख रहे हैं, अगर आपके आटे में अच्छे से खमीर उठा है तो ही रेसिपी के लिए ये यूजफुल है, नहीं तो आपको इसे फिर से रख देना है दो से तीन घंटे के लिए। यहाँ पे आटा हमने ले लिया है और इसे अच्छे से गूंथ भी लिया है। यहाँ पे मैंने डाल दी है बहुत सारी tutti frutti और अब हम इसे फिर से मिक्स कर रहे हैं, यानी कि गूंथ रहे हैं। यहाँ पे ध्यान रखें कि आटे को पहले से ही थोड़ा सा गूंथ लें और फिर इसमें tutti frutti डालें। tutti frutti डालने के बाद आपको आटे को बहुत ज्यादा नहीं गूंथना है। अब हम यहाँ पे टीन को भी ग्रीस कर लेते हैं और उसमें हम यहाँ पे रखेंगे हमारे बन। तो आटे को फिर से गूंथ के हम यहाँ पे बन की लोइयां तोड़ लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं। एक बात मैं यहाँ पे फिर से बता रही हूँ कि आटा अगर परफेक्ट खमीर उठा हुआ हो तभी आपको यूज करना है, नहीं तो आपको उसे वापस रख देना है दो से तीन घंटे के लिए और फिर उसमें से आप ये रेसिपी बनाएं। ये रेसिपी बहुत ही इजी है और बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं और बच्चों को तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और यहाँ पे हमने लगा ली है tutti frutti और इस एक तरह से एक एक लोई को लेकर हमने आटे को इस तरीके से फोल्ड करना है और फिर हम इसके सारे बन बना लेंगे। हम यहाँ पे ये बन बेक करने वाले हैं अवन में, तो यहाँ पे हम अवन को भी प्रीहीट कर लेंगे। ध्यान रखें कि अवन को हमेशा प्रीहीट करने के बाद ही यूज करें ताकि रिजल्ट आपको अच्छा मिले। यहाँ पे हमने सारे बन तैयार कर लिए हैं, तो इसके ऊपर हम डाल देते हैं यहाँ पे tutti frutti. यहाँ पे मैं एक ही रेसिपी से आपको दो मेथड दिखा रही हूँ। एक हम बनाएंगे अवन में और दूसरा हम बनाएंगे कढ़ाई में। तो ये बन हमारे बेक होने वाले हैं अवन में। यहाँ पे ऊपर से मैंने डाल दिए हैं थोड़े से तिल। इसके ऊपर हम यहाँ पे जो honey का हमने milk wash बनाया था वो लगा लेते हैं और इसके ऊपर हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा खिसा हुआ नारियल, यानी कि dececated coconut. Dececated coconut डालना बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आप रेसिपी में से भी इसे स्किप करना चाहे तो कर सकते हैं, पर टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और उसका जो क्रम्बल बनेगा ब्रेड का बन का वो भी बहुत अच्छा बनेगा। अब हम इसे ढक करके रख लेते हैं प्रूफ के लिए। यहाँ पे मेरे पास एक दूसरा लोफ भी रेडी करके रखा है, ये आप देख सकते हैं। इसमें मैंने टाइम थोड़ा ज्यादा दिया है। ये देखिए खमीर किस तरह का उठा है। वो आटा था जो चार घंटे का प्रूफिंग टाइम का था और इसे हमने रखा था सात घंटे के लिए। ये देखिए, ये सात घंटे के बाद का आटा है। तो यहाँ पे मैं फिर से बोल रही हूँ कि आटा अगर आपका एकदम ही परफेक्ट खमीर उठा हुआ हो तो ही इसे यूज करें। यहाँ पे हम इसे बेक करने वाले हैं कढ़ाई में। तो यहाँ पे मैंने ये ब्रेड का टिन लिया है और इस तरीके से हम आटे को फोल्ड करते जाएंगे। आटे को मैंने अच्छे से गूंथ लिया था।
ब्रेड का जिस तरीके से हम लोफ तैयार करते हैं, आटा तैयार करते हैं, उसी तरीके से इसे तैयार करना है। ये देखिए, मैं इस तरीके से इसकी साइड सील कर रही हूँ और अब हम इसे रख देंगे टिन में। टिन को हमने पहले से ही बटर लगा के तैयार किया हुआ है। फिर से हम इसे रख लेंगे प्रूफ करने के लिए। तो इससे पहले हम इसे अच्छे से टिन में सेट कर लेते हैं। याद रखें कि इसमें जरा भी जगह ना रहे, इसे अच्छे से हमें सेट कर लेना है क्योंकि हम यहाँ पे ब्रेड केक बना रहे हैं। इसके ऊपर हम यहाँ पे डालेंगे ये हमारा milk wash. Milk wash लगा लेंगे हम, जो हनी का हमने तैयार किया था, और उसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ी सी tutti frutti, थोड़े से तिल और थोड़ा सा dececated coconut. और इसे हमें फिर से रख देना है खमीर उठाने के लिए, यानी कि प्रूफ के लिए। तो उसके लिए टाइम लगेगा करीब डेढ़ घंटा। तो इसे हमें रख देना है। अगर आप इसे परफेक्ट टाइम देते हैं तो ही ये एकदम परफेक्ट बनेगा। तो ध्यान रखिए कि इसे आपको प्रूफ करना है, ये अच्छे से उठ जाएगा। हम यहाँ पे इसे बंद कर रहे हैं और फिर हम इसे रख देंगे वापस गर्म जगह पे। और डेढ़ घंटे के बाद आप यहाँ पे ये बन और ये हमारा ब्रेड का जो लोफ हमने बनाया था, ये दोनों देख सकते हैं। ये अच्छे से खमीर उठ के फिर से तैयार हो गए हैं। इसे हमें बेक करना है। यहाँ पर मैं बता रही हूँ, ये जो आटा है वो हमने सिर्फ चार घंटे के लिए रेस्ट दिया था और दूसरा जो आटा हम दिखा रहे हैं ये आटा है सात घंटे के लिए। जो हमने चार घंटे के लिए रेस्ट दिया था उसे हम बन बना रहे हैं और ये इस आटे से हम बना रहे हैं ब्रेड। तो हम यहाँ पे जो ब्रेड वाला टिन था वो हम बेक करेंगे इस तरीके से कढ़ाई में। कढ़ाई को हमने प्री हीट कर लिया था 20 मिनट के लिए और फिर हम इसे रख रहे हैं। सेम ब्रेड के जैसे ही हम इसे पकाएँगे। तो कढ़ाई में इसे लगेंगे कम से कम 35 मिनट और इसे ब्राउन करने के लिए थोड़े से ज्यादा तो लगेंगे पूरे के पूरे यहाँ पे 40 मिनट। बीच में मैं इसे आपको चेक करके भी दिखा रही हूँ। और 40 मिनट के बाद ये हमारा केक बनके तैयार हो गया है, ब्रेड केक। और इसे हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम ऐसे ही रहने देंगे ताकि इसमें जो गर्म हवा है वो उसी में रहे। और यहाँ पे हमारे जो बंस है वो भी अवन में बेक होके तैयार है। ये हमने 180 डिग्री पर 25 टू 30 मिनट के लिए बेक किया था, जिसपे हमने बटर लगा दिया है। और यहाँ पे हम ब्रेड के ऊपर भी बटर लगा देते हैं। आपको बटर जरूर लगा देना है इसके ऊपर ताकि ये सॉफ्ट रहे। यहाँ पे मैं आपको बंस को डिमोल्ड करके दिखा रही हूँ, इसकी टेक्सचर किस तरीके की आएगी। ये देखिए, ये बंस तैयार हो गए हैं।
आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर रेसिपी आपको पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा। यहाँ पे मैंने आपको कट करके भी दिखा रही हूँ कि ये देखिए, अंदर का टेक्सचर किस तरीके का आएगा। ये बहुत आसान है घर पे बनाना, पर इसके लिए आपको पहले घर पे यीस्ट बनाना पड़ेगा। तो चैनल पे दी हुई यीस्ट की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पे ये ब्रेड भी मैं अनमोल्ड करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, है ना बिल्कुल मार्केट के जैसा ही। इसे हम कट भी कर लेते हैं। बच्चों के लिए ये रेसिपी आप बहुत ही आसानी से ट्राई कर सकते हैं और उन्हें बना के खुश कर सकते हैं। कुछ टिप्स और ट्रिक्स के साथ आप ये रेसिपी ट्राई करें और सबकी वाहवाही लूटे। ये देखिए, यहाँ पे मैं एक बात फिर से आपको बता रही हूँ कि आटे को अच्छे से प्रूफ करना बहुत बहुत ज़रूरी है। अगर वो अच्छे से प्रूफ नहीं होगा तो आपका ब्रेड या ये केक अच्छे से नहीं बनेगा और बिल्कुल ही आटे के जैसा रहेगा। तो ये ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पे जो हमने कोकोनट डाला है, उसे उसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। fresh malai अगर आप घर की यूज़ करते हैं तो उसे आपको दो दिन में ख़त्म करना पड़ेगा, क्योंकि मलाई का टेस्ट दो दिन के बाद इसमें अच्छा नहीं आता है। और अगर आपके पास बटर है तो आप उसे ही यूज़ करें, मलाई यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। पर जो पर अगर आपके पास बटर नहीं है तो आप मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। तो अभी ये ज़रूर ट्राई करें। आगे की रेसिपी में हम शेयर करने जा रहे हैं इसी यीस्ट से बने हुए मसाला नान, जो कि बिल्कुल ही होटल के जैसे बनेंगे। और उसी आटे से हम बनाएँगे मसाला मिनी बन, जो कि सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेंगे। तो आगे की रेसिपी देखना ना भूलें। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Thank you. Stay at home, be happy and safe. Goodbye.